नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल गोपाल स्टडी पॉइंट में। दोस्तों, जैसा कि मॉक टेस्ट सीरीज पर्यावरण अध्ययन एवं शिक्षा शास्त्र की कंटिन्यू रखते हुए हम लेकर आए हैं इस वीडियो में पार्ट Same topic पर्यावरण अध्ययन की अवधारणा एवं क्षेत्र, concept of environmental studies and scope का।
Part three.
और दोस्तों, इस पार्ट में भी हम 30 क्वेश्चंस को कंप्लीट करेंगे। और दोस्तों, अपनी बेहतर तैयारी के लिए आप अपने आप को जज कर सकते हैं। आप सभी क्वेश्चनों को अटेम्प्ट कीजिए, इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए और अपने स्कोर का पता कीजिए। दोस्तों, यदि आप अभी तक मेरे चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं तो मेरे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब के लाल बटन को प्रेस कीजिए और साथ ही साथ एक घंटी का निशान आएगा, उसको भी प्रेस कीजिए, सो that आपको मेरे वीडियो के डेली अपडेट्स मिलते रहें, वो भी बिना किसी सर्च के। दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों, स्टार्ट करते हैं पर्यावरण अध्ययन एवं शिक्षा शास्त्र के महत्वपूर्ण टॉपिक पर्यावरण अध्ययन की अवधारणा एवं क्षेत्र के पार्ट नंबर थ्री का। दोस्तों, इस पार्ट में भी हमने थर्टी क्वेश्चंस को लिया है और नेक्स्ट पार्ट में भी थर्टी क्वेश्चंस लेंगे। इस तरह से टोटल वन ट्वेंटी क्वेश्चंस हम इस टॉपिक से कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, यदि आपने मेरे बाकी पार्ट नहीं देखे हैं तो आप अपने स्क्रीन के ऊपर टच करने के बाद में टॉप राइट कॉर्नर पर एक आई का बटन दिखाई देगा, आप उस बटन को प्रेस करके वहाँ से मेरी सभी पर्यावरण अध्ययन की और इस पर्टिकुलर टॉपिक की सभी वीडियो देख सकते हैं। और दोस्तों, वहीं पर आपको child development, maths, science, Hindi और इन्वायरमेंट की सभी वीडियो आपको टोटल कोर्स आपको अवेलेबल मिलेगा। तो दोस्तों, बेहतर तैयारी के लिए आप सभी वीडियो को एक से दो बार देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं टॉपिक। जैसा कि क्वेश्चन नंबर 61 दिया है, अभी तक हमने 60 तक क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। तो 61 क्वेश्चन है दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के पर्यावरण और वन मंत्रालय को कब यह आदेश दिया कि ताजमहल के क्षेत्र में हरित क्षेत्र विकसित किया जाए? दोस्तों, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों option number two. Option number two दिया है 94 में, 1994 में। तो दोस्तों, जैसा कि ताजमहल के आसपास रासायनिक कंपनियों के खुल जाने के कारण वायु में प्रदूषण की दर बढ़ गई थी, इसलिए ताजमहल की दीवारों पर धब्बे पड़ने लगे थे। और इसी चीज़ को देखते हुए उच्चतम न्यायालय ने उन्नीस सौ चौरानवे में पर्यावरण एवं वन मंत्रालय को ताजमहल के आसपास हरित क्षेत्र विकसित करने का निर्देश दे दिया था। तो दोस्तों इस तरह से इस क्वेश्चन से इतनी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शांत घाटी जिसे राष्ट्रीय पार्क का दर्जा प्राप्त है स्थित है, कहाँ पर स्थित है शांत घाटी जिसे राष्ट्रीय पार्क का दर्जा प्राप्त है? तो 62 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, और 4 है दोस्तों केरल। केरल में है शांत घाटी जिसे राष्ट्रीय पार्क का दर्जा प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण एवं रोकथा-, रोकथाम नियम 2001 निर्देशित करता है। क्या निर्देशित करता है दोस्तों? तो 63 का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर 4। ऑप्शन नंबर 4 में दिया है ऑप्शन 2 एंड 3। 2 क्या है? लाउड स्पीकर के कारण ध्वनि प्रदूषण, और 3 में दिया है किसी सभा में तीव्र ध्वनि के स्पीकर का प्रयोग। जो ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण एवं रोकथाम नियम है 2001 के अंतर्गत ये जो दो हमारे रीजन है 2 एंड 3 जो रीजन है ये हम नहीं कर सकते हैं। लाउड स्पीकर के कारण ध्वनि का प्रदूषण करना और किसी सभा में तीव्र ध्वनि के स्पीकर का प्रयोग करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64, पौधे और जंतुओं की संकटग्रस्त प्रजातियों को प्रदर्शित करने के लिए IUCN ने निम्न पुस्तक तैयार की है। तो दोस्तों कौन सी बुक तैयार की है IUCN? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है red data book. Red data book. तो सबसे पहले मैं IUCN के विषय में बताता हूं आपको दोस्तों। IUCN एक विश्व स्तर पर विभिन्न जातियों की संरक्षण स्थिति पर निगरानी रखने वाला सर्वोच्च संगठन है। और दोस्तों ये जो IUCN की रेड डाटा बुक में हर जीव जाति को 9 में से एक श्रेणी में डाला जाता है और यह श्रेणी उनकी कुल आबादी, आ, आबादी में गिरावट की दर, भौगोलिक विस्तारक क्षेत्र आदि की सीमा के आधार पर प्राप्त किया जाता है। तो दोस्तों इस तरह से रेड बुक, बुक डाटा या रेड डाटा बुक के विषय में इतनी इन्फॉर्मेशन पर्याप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्वनाई संप्रदाय स्थापित किया गया था। विश्वनाई जो संप्रदाय है वो स्थापित किया गया था, वो किसके द्वारा संप्र-, किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। थर्ड में है गुरु जम्बेश्वर के द्वारा। तो दोस्तों ये जो विश्नोई संप्रदाय की स्थापना गुरु जम्बेश्वर द्वारा 15वीं शताब्दी में की गई थी।
ये कभी-कभी इसका शताब्दी वर्ष भी पूछ लिया जाता है, तो 15वीं शताब्दी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 66, निम्न में से किस गैस के कारण पत्तियों का सिकुड़ना, पत्तियों का गिरना तथा आकार में छोटे होना पौधों में पाया जाता है? तो इसका 66 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2, जो कि CO कार्बन मोनोक्साइड। जो CO है वो है कार्बन मोनोक्साइड। तो दोस्तों कार्बन मोनोक्साइड जो कि पर्यावरण में बढ़ने की वजह से पौधों की जो श्वसन क्रिया पर प्रभाव पड़ता है और जिससे उनकी पत्तियाँ सिकुड़ जाती हैं, टूटने लगती हैं और आकार में छोटी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में कितने प्रतिशत भूमि पर वन है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। 67 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर, फोर में दिया है 19.47% पर। तो 19.47% पर जो है वो भूमि पर वन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्तर से नीचे जाने पर ओजोन परत में छिद्र की संज्ञा दी जाती है? तो 68 का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड, और ऑप्शन नंबर थर्ड है हमारा 200 DU। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वन जीव संरक्षण पर निम्न में से कौन सा असरकारी संघ एनजीओ समर्पित है? तो दोस्तों 69 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर 1, और ऑप्शन नंबर 1 में है W W F for nature Bharat. ये एनजीओ समर्पित है जो कि वन्य जीव संरक्षण का एक असरकारी असरकारी संघ एनजीओ समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पारिस्थितिक तंत्र एवं प्राकृतिक अधिवासियों अधिवासों का संरक्षण और उनके प्राकृतिक वातावरणों में प्रजातियों की जीवन जीवनक्षम संख्या जनसंख्या का रख रखाव एवं प्रति प्राप्ति के लिए प्रयुक्त पद है। ये कौन सा पद है तो हमें बताना है, या कौन सा संरक्षण है वो हमें बताना है। तो 70 का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड, और थर्ड में दिया है अपस्थानीय संरक्षण। अपस्थानीय संरक्षण क्या होता है? अपस्थानीय संरक्षण के अंतर्गत पारिस्थितिक तंत्र एवं प्राकृतिक अधिवासों का संरक्षण तथा उस उनके प्राकृतिक वातावरणों में प्रजातियों की जीवन जीवनक्षम जनसंख्या का रखरखाव एवं प्रतिप्राप्ति के लिए प्रयुक्त पद है।
जो कि अपस्थानीय संरक्षण है, जो मैंने अभी बताया है वो उसके अंतर्गत आता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेवेंटी वन, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये यूपी टेट अभी 2018 में भी पूछा गया था क्वेश्चन। तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों option number third. Option number third में क्या दिया है? ऑप्शन नंबर थर्ड है पा-, पाँच जून को। काफ़ी आसान क्वेश्चन है और अक्सर सभी को इसका आंसर पता होगा। एंड 72 देखते हैं, सूर्य की हानिकारक किरणों से पृथ्वी को कौन सा स्तर सुरक्षित रखता है? ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। 72 का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, और ऑप्शन नंबर टू है ओजोन का स्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 73, 73 में दिया है दोस्तों, पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है। पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है। 73 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, और ऑप्शन नंबर टू में दिया है आ, तालाब। जो पारिस्थितिक की तंत्र का उदाहरण है वो है तालाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अधिकतर पेड़ पौधे पाए जाते हैं स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल या फिर प्रकाश मंडल में। ये 74 का राइट आंसर है option number one. Option number one है स्थल मंडल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवा में उपस्थित ऑक्सीजन का प्रतिशत है लगभग कितना प्रतिशत है ऑक्सीजन हवा में? तो 75 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, जो कि 21% है। एंड 76, ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है, किसमें मापा जाता है ध्वनि प्रदूषण? तो 76 का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड। ऑफ सेवेंटी, सॉरी हाँ सेवेंटी सिक्स का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड है, जो कि डेसिबल में मापा जाता है। और दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एक ही टॉपिक से कंटिन्यू क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगेन क्वेश्चन पूछा गया है, यानी कि फोर क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे गए हैं। सेवेंटी सेवन, निम्न में से कौन पर्यावरण के लिए हानिकारक है? कागज, कपड़ा, धातु या फिर प्लास्टिक। तो ये तो दोस्तों सभी को मालूम है और सेवेंटी सेवन का जो राइट आंसर है वो है प्लास्टिक। इसलिए प्लास्टिक की थैलियों पर भी रोक लगा दी जाती है, इसलिए प्लास्टिक वातावरण के लिए और पर्यावरण के लिए हमारे लिए बहुत ही हानिकारक है। नेक्स्ट है 78, निम्नलिखित में से कौन सा चाँद की सतह की विशेषताओं के बारे में सबसे अच्छा वर्णन करता है? 78 का right answer option number third है और ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया है दोस्तों पानी नहीं, गहर ऊँचे पहाड़, जो कि कौन सा चाँद की सतह की विशेषताओं के बारे में अच्छा वर्णन करता है। वहाँ पर पानी नहीं है, गहरे और ऊँचे पहाड़ हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है 79, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है? तो वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है 79 का ऑप्शन नंबर 2 मध्य मंडल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मध्य मंडल। वायुमंडल की सबसे ठंडी परत को क्या बोलते हैं? मध्य मंडल। 79 का ऑप्शन 2। नेक्स्ट है 80, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो इसका राइट आंसर है 80 का ऑप्शन नंबर 1, और 1 में दिया है 1973 में। 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी तल पर उस काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं जो 180 डिग्री मेरिडियम वामोत्तर पर खींची है? जो मेरिडियन है, मेरिडियम है 180 डिग्री यामोत्तर पर खींची है। तो 81 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर 1। ऑप्शन नंबर 1 में दिया है दोस्तों अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा, उसको क्या बोलते हैं? अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा। यह एक काल्पनिक रेखा है और ये 180 मेरिडियम यामोत्तर पर खींची हुई है। तो दोस्तों इसमें जो कि 180 मेरिडियम यामोत्तर पर जो खींची हुई काल्पनिक रेखा है को अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। ये बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको कभी-कभी इस नाम से भी पूछ लिया जाता है कि ये कितने डिग्री पर, उल्टा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, और या फिर इसके दोनों रिवर्स क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। इसको अच्छी तरह से आप तैयार कीजिए। और दोस्तों इसे पार करने पर एक दिन बढ़, यानी कि पूर्व से पश्चिम की ओर, या एक दिन घट पश्चिम से पूर्व आने पर जाता है, यानी कि एक दिन बढ़ जाता है यदि हम पूर्व से पश्चिम की ओर जाएं, और ये एक दिन घट जाता है यदि पश्चिम से पूर्व की ओर आए। तो इस तरह से इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में गोल्फ ऑफ मन्नार मैरीन राष्ट्रीय पार्क स्थित है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो 82 का जो राइट आंसर है वो है option number 2, Tamil Nadu. Tamil Nadu gulf of Mannar marine park राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन से कौन सा राज्य जुड़ा हुआ है? तो दोस्तों 83 का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर थर्ड, और ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया है उत्तराखंड।
और दोस्तों जो इसके विषय में हम पहले से भी बताया हुआ है कि सुंदर लाल बहुगुणा व श्री चंडी प्रसाद भट्ट के नेतृत्व में पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन की शुरुआत 1973 में उत्तराखंड राज्य के चमोली जिले में हुई थी। तो दोस्तों इतनी जानकारी इस क्वेश्चन से प्राप्त होनी चाहिए या आपको याद होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 84, पृथ्वी पर पहुंचने से पहले ओजोन परत किन किरणों को अवशोषित करती है? तो इसका जो राइट आंसर है 84 का वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड। 84 का ऑप्शन नंबर थर्ड है। तो थर्ड में दिया है पराबैंगनी किरणें। तो दोस्तों इसमें जो ओजोन परत है वो समताप मंडल में पाई जाती है और यह सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर पृथ्वी पर जीवन को सुरक्षित बनाती है। ओजोन की सांद्रता, अ, डोबसन इकाई में मापी जाती है। किस में मापी जाती है? डोबसन। ये एक नया क्वेश्चन है दोस्तों कि ओजोन की सांद्रता को किस इकाई में मापा जाता है, ये एक और क्वेश्चन बनता है। तो इसको बोलते हैं डोबसन। क्या बोलते हैं? डोबसन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पर्यावरण की परिभाषा क्या है? तो पर्यावरण की परिभाषा क्या है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर मैं पढ़ देता हूँ 85, 85 का राइट आंसर है थर्ड, और थर्ड में दिए हैं दोस्तों चीज़ें जो हमको घेरती हैं। वे चीज़ें जो हमको घेरती हैं उसे भी हम क्या बोलते हैं? पर्यावरण कहते हैं। और, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में कौन सी संस्था वन्य जीव संरक्षण के प्रति समर्पित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और दोस्तों 86 का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर 2। ऑप्शन नंबर 86 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2। तो ऑप्शन नंबर 2 में दिया है यूएनडीपी। क्या है दोस्तों? UNDP, United Nation Development Programme. UNDP का फुल फॉर्म क्या है? United nation development programme. संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ की एक ऐसी संस्था है जो वन्य जीव संरक्षण के प्रति समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 87, और 87 का जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर 2 है। ऑप्शन नंबर 2 16 सितंबर, 16 सितंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस जनपद में चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है? तो चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? 88 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर 2 चंदौली। तो चंदौली जो जनपद है वो उसमें चंद्रप्रभा, च से चंदौली और च से चंद्रप्रभा, तो इस तरह से आसानी से याद रख सकते हैं।
नेक्स्ट है 89, निम्नलिखित में कौन द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता है? तो कौन सा द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता है? 89 का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर 2, और ऑप्शन नंबर 2 में दिया है सांप। तो सांप क्या है? द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता है। तो द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता कौन होते हैं? जो प्रथम श्रेणी के उपभोक्ताओं को, उपभोक्ताओं का पोषण करता है, यानी कि उनका भोजन के रूप में पोषण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 90 and the last question of this video, किस राष्ट्रीय उद्यान को पूर्व में हेली राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता था? हेली राष्ट्रीय उद्यान। तो 90 का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर 1, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो दोस्तों इस तरह से हमने 90 क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं। अ, अभी तक पार्ट, अ, 3 तक हमने 90 क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं। और दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना न भूलें। और दोस्तों यदि आप मेरे चैनल से अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को प्रेस कीजिए और साथ के साथ एक घंटी का निशान आएगा उसको भी प्रेस कीजिए, सो that आपको मेरे वीडियो के डेली अपडेट्स मिलते रहें बिना किसी सर्च के। और दोस्तों यदि आप अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि वीडियो को लाइक करने से मेरा मनोबल बढ़ता है और मैं अच्छी वीडियो आपके सामने लेकर आता रहूँगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन मंगलमय हो और इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।